शारदीय नवरात्र के शुभ अवसर पर समस्त भारतवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। शारदीय नवरात्र प्रारंभ हो चुका है। माँ दुर्गा हाथी पर सवार होकर आई हैं और हाथी पर ही गमन होगा, जो विश्व के लिए काफ़ी फलदायक माना गया है। नौ दिनों तक यह त्यौहार भारतवर्ष में काफ़ी श्रद्धापूर्वक मनाया जाएगा, जिसमें माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और माँ दुर्गा की नौ रूपों की पूजा होगी। यह शक्ति का प्रतीक है जो श्रद्धालु नवरात्रि में पूजन करते हैं, उन्हें मनोकामना की प्राप्ति होती है। आज संपूर्ण भारतवर्ष में कलश स्थापना हो चुकी है। ऐसा कहा जाता है कि चार प्रमुख नवरात्र में शारदीय नवरात्र सबसे श्रेष्ठ माना गया है। सुबह से ही तैयारी चल रही है, साफ सफाई की गई है और श्रद्धालु उत्साहपूर्वक नवरात्र प्रारंभ कर चुके हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब भगवान श्री राम लंका पर विजय प्राप्त करने के लिए माँ दुर्गा की पूजा की, माँ दुर्गा ने उन्हें आशीर्वाद दिया, तब भगवान श्री राम ने लंका पर चढ़ाई कर रावण जैसे महाज्ञानी, महापंडित को परास्त कर विजयी हुए।
असत्य पर सत्य का विजय प्राप्त हुआ, अधर्म पर धर्म का विजय प्राप्त हुआ। यह भारतवर्ष का सबसे बड़ा त्यौहार के रूप में जाना जाता है। नौ रात्रि की पूजा होती है। दस दिनों तक चलने वाला यह नवरात्र आज से प्रारंभ होकर चार अक्टूबर को समापन होगा, जिसे विजया दशमी के नाम से जाना जाता है। भारतवर्ष के भिन्न भिन्न क्षेत्र में नवमी के दिन बलि दी जाती है और प्रसाद ग्रहण किया जाता है। चारों तरफ पंडाल सजकर तैयार हो चुका है। शाम में यह देखने लायक होता है, झांकियां निकाली जाती है, कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाते हैं, रामलीला प्रस्तुत किए जाते हैं। यह हमें संदेश देता है कि परिवार में, समाज में और देश में किस प्रकार से रहना है। दशहरा से हम बहुत कुछ सीखते हैं, रामलीला से बहुत कुछ सीखते हैं। आने वाला समय में मैं समस्त देशवासियों को शुभकामनाएं देना चाहूँगा कि भारतवर्ष के विकास के लिए किस तरह से कदम उठाया जाए। जगह जगह लड़ाइयाँ होती है, छोटी छोटी बातों पर लड़ाइयाँ होती है, इसे नज़रअंदाज करने की आवश्यकता है। हम ऐसा कार्य करें जिससे मानव अपने दायित्व को समझ सके, कर्तव्य को समझ सके और विकास की राह पर आगे बढ़ सके। इसलिए हम सभी इस बात को समझें और आने वाला समय में मिलजुल कर समाज को आगे बढ़ाएं, तभी भारत जैसा देश का विकास हो सकता है। धन्यवाद।